Good morning everyone, welcome to Civil Services Study, welcome back. 94 test अभी तक कंप्लीट हो गए हैं। यह है प्रैक्टिस सेट नंबर 95। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट में हम देखेंगे प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को, ठीक है। तो इसमें कुछ इम्पोर्टेंट प्रीवियस ईयर के प्रश्न हैं स्कैंड, ठीक है, रैंडमली वो भी जो पूछे गए हैं यूपीएससी और स्टेट PCS में साथ साथ। तो एक प्रश्न ये है कि एक शब्द है डेनिसोवन। डेनिसोवन कभी-कभी समाचार माध्यमों में किस संदर्भ में आता है, बताइए। एक प्रकार के डायनासोर का जीवाश्म है ये, एक आदिम जाति स्पीसीज है, पूर्वोत्तर भारत में प्राप्त एक गुफा तंत्र है, या फिर भारतीय उपमहाद्वीप के इतिहास के एक भूवैज्ञानिक कल्प है। ये प्रश्न यूपीएससी सिविल सेवा में 2019 में पूछा था और ये न्यूज़ में 2016 से है, पूछा गया कब, 19 में। तो आजकल ट्रेंड बन गया है कि कुछ प्रश्न जो है 2-3 साल पुराने भी रख देते हैं, यूपीएससी में भी और स्टेट PCS में भी। वो एक प्रश्न है कि भारत का प्रथम 100% जैविक राज्य कौन सा है, तो सिक्किम है। वो कब का सिक्किम है और वो आज तक पूछ लिया जाता है। तो ये डेनिसोवन है क्या, एक आदिम जनजाति है, ठीक है। अब डेनिसोवन से डायनासोर का जीवाश्म लगा गया आधे से ज़्यादा, ठीक है। तो डायनासोर का जीवाश्म नहीं है ये, एक आदिम जाति स्पीसीज है, ठीक है, बी है इसका आंसर। प्राय समाचारों में आने वाला सेस नाइन प्रोटीन क्या है? सेस नाइन प्रोटीन है एक लक्ष्य साधित जीन संपादन में प्रयुक्त आणविक कैंची, ठीक है, टारगेटेड जीन एडिटिंग। तो कुछ शब्द इसके लिए याद रखिए, जैसे कि जीनोम एडिटिंग, ठीक है, अगर ये पूछा जाए फिर से कभी तो। क्वेश्चन नंबर 10 है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, मतलब असत्य है। पहला पढ़ते हैं, यकृत शोथ बी, यकृत शोथ को बोलते हैं हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस बी विषाणु काफ़ी कुछ एचआईवी की तरह ही संचारित होता है। सार्वभौमिक रूप से हेपेटाइटिस बी और सी विषाणुओं से संक्रमित व्यक्तियों की संख्या एचआईवी से संक्रमित लोगों की संख्या से कई गुना अधिक है। क्या? यकृत शोथ बी और सी विषाणुओं से संक्रमित कुछ व्यक्तियों में अनेक वर्षों तक इसके लक्षण दिखाई नहीं देते। मतलब हेपेटाइटिस बी और सी जिनको होता है उनको पता ही नहीं है कि मेरे को हो है। तो यहाँ ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये बी वाला गलत है। यकृत शोथ सी का टीका होता है जबकि यकृत शोथ बी का कोई टीका नहीं होता। जबकि हेपेटाइटिस बी का टीका आपने सुना होगा, सी का तो है नहीं कोई, इसलिए गलत है ये दूसरा वाला स्टेटमेंट, ठीक है। तो यकृत शोथ लिखा है यहाँ को, इधर को इनको। तो कुछ प्रश्न जो साइंस से रिलेटेड आते हैं उनका इंग्लिश वर्जन देखना ज़रूरी है, चाहे आप हिंदी माध्यम के हैं तब भी देख लेना।
ठीक है, क्लिष्ट रहते हैं कई वर्ड। निम्नलिखित में से किसने अपने नागरिकों के लिए डेटा प्रोटेक्शन और प्राइवेसी के लिए सामान्य दंत संरक्षण विनियमन नामक एक कानून अप्रैल 2016 में अपनाया और उसका 25 मई 2018 से कार्यान्वयन शुरू किया? किसने किया था ऐसा? पुराना करंट है और इसका आंसर है यूरोपियन यूनियन। ठीक है, तो इसको हम क्रॉस ही कर देते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ नाभिकीय क्षेत्र में सहयोग क्षेत्रों के प्राथमिकीकरण और कार्यान्वयन हेतु कार्य योजना नामक सौदे पर हस्ताक्षर किए हैं? ठीक है, तो इसका उत्तर है रूस। अलियार, ईसापुर और कंसावती जैसे ज्ञात स्थानों में क्या समानता है? क्या उष्णकटिबंधीय वर्षा वन की समानता या भूमिगत गुफा तंत्र की समानता, हाल ही में खोजे गए यूरेनियम के निक्षेप या फिर जल भंडार? अलियार, ईशापुर और कंसावती जैसे ज्ञात स्थानों में जल भंडार से संबंधित हैं। ठीक है, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान भारत के संविधान में नौवीं अनुसूची को पुनर्स्थापित किया गया? ठीक है, तो उन्नीस सौ इक्यावन का टाइम था ये तो, तो वही थे अपने प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू। मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? आठ थी ना, तो नौवीं जोड़ी गई, तो शुरू में ही जोड़ दी थी। भारत के संविधान की किस अनुसूची के अधीन जनजातीय भूमि का कौमा खनन के लिए निजी पक्षकारों को अलंकरण, अकृत और शून्य घोषित किया जा सकता है? हाँ, अंतरण, अकृत और शून्य घोषित किया जा सकता है। तो तीसरी अनुसूची में तो शपथ है, ठीक है, पांचवी में कुछ जनजातीय संबंधी प्रावधान है, तो नौवीं ही अनुसूची होगी। कुछ अधिनियम और विनिमय का विधिवादनीकरण है इसमें, नौवीं अनुसूची। सागर है और ये सागर से लगा हुआ देश, एड्रियाटिक सागर के सामने अल्बानिया लिखा है, काला सागर के सामने क्रोएशिया लिखा है, कैस्पियन सागर के सामने कजाकिस्तान लिखा है और भूमध्य सागर के सामने मोरक्को और लाल सागर के सामने सीरिया लिखा है। तो एड्रियाटिक सागर से तो लगता है अल्बानिया करेक्ट है, काला सागर से क्रोएशिया सही सुमेलित ढूंढना है, काले सागर से क्रोएशिया नहीं लगता, भूमध्य कैस्पियन सागर से कजाकिस्तान लगता है। कैस्पियन सागर से सीमा बनाने वाले देशों की ट्रिक बता रखी है, तारीख है, टी ए आर आई के, तारीख, ठीक है।
मतलब तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान, रशिया, ईरान और कजाकिस्तान। भूमध्य सागर से Morocco, Monaco, Morocco, Monaco, Montenegro, हाँ तो मोरक्को भी लगता है। लाल सागर से सीरिया नहीं लगता है, तो पांच को एलिमिनेट कर दो। देखिए लाल सागर से सीमा बनाने वाले देशों की ट्रिक भी बताई होगी, ठीक है। उसकी ट्रिक है Daisy, D E double S Y, Daisy is और Jordan, J O R D E N. फिर से लिखते हैं Daisy, D E double S Y is Jordan. तो यहाँ डी का मतलब जिबूती से है, जिबूती को डी से लिखते हैं ना, जिबूती, और ई से है इरिट्रिया, एस से है सूडान, दूसरे एस से है सऊदी अरेबिया, और वाई से है यमन, इज़ का इसराइल और जॉर्डन का पूरा जॉर्डन। तो Djibouti, Eritrea, Sudan, Saudi Arabia, Yemen, Israel और जॉर्डन। अब ये सीरिया यहाँ लिख रखा है तो गलत है, ठीक है। तो ट्रिक बता रखी है मैंने और उस पर सेपरेट वीडियो भी बना रखी है, आप सर्च कर सकते हो चैनल में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश पिछले पाँच वर्षों में, पाँच वर्षों के दौरान विश्व में चावल का सबसे बड़ा निर्यातक रहा है? इनमें से तो भारत ही है। अभी हाल ही में भारत ने उन्नीस तक जो है नेपाल को गेहूं और नॉन बासमती राइस का जो है सबसे बड़ा निर्यातक है भारत से नेपाल। देखिए एक प्रश्न ये है कि भारत में कार्बोफ्यूरेन, मैथिल पैराथियान, फोरेट और ट्राई एजोफॉस के इस्तेमाल को आशंका से देखा जाता है। ये रसायन किस रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं? ये तो बहुत सारे लिख दिए यहाँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है मेथिल पैराथियान, बहुत पूछते हैं इसको, क्या है ये? कृषि में पीड़कनाशी है। क्या है ये सब? कार्बोफ्यूरेन हो गया, मेथिल पैराथियान हो गया, फोरेट और ट्राई एजोफॉस क्या है ये? कृषि में पीड़कनाशी, एग्रीकल्चर में पीड़कनाशी है। कोई खाद्य पदार्थों के परिरक्षक नहीं है, फल पकाने वाले कारक नहीं है, और ना ही प्रसा प्रसाधन सामग्री में नमी बनाए रखने वाले कारक हैं, ठीक है। अब अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध स्थान और सामने है नदी पंढरपुर चंद्रभागा नदी के तट पर, तिरुचिरापल्ली कावेरी नदी के तट पर, हम्पी माल प्रभा नदी के तट पर नहीं है, तुंगभद्रा नदी के तट पर है। तीसरा वाला करेक्ट है, पहला दूसरा इनकरेक्ट है, अपने को करेक्ट ढूंढना है तो ए हो जाएगा इसका आंसर।
निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में कुछ वैज्ञानिक पक्षाभ, मेघ विरल तकनीक तथा समताप मंडल में सल्फेट वायु विलय अंतःक्षेपण के उपयोग का सुझाव देते हैं? तो है क्या ये? कृत्रिम वर्षा लगाकर इसको गलत मत कर देना, भूमंडलीय तापन को कम करने के लिए होता है ऐसा। वो सोडियम आयोडाइड वगैरह होती है जिससे आर्टिफिशियल रेन कराई जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न है प्राणी विहार, और प्राणी विहार के सामने लिखा प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। नीले मीन पक्ष बाली महासिर कावेरी नदी में, इरावदी डॉल्फिन चंबल नदी में प्राकृतिक रूप से पाई जाती है क्या? मोरचा वृष्टि यानी चित्तीदार बिल्ली वेस्टर्न घा-, पूर्वी घाट में, ईस्टर्न घाट में पाई जाती है क्या? सु-, सुमेलित करिए, मतलब कौन सा सही सुमेलित है बताइए। चित्तीदार बिल्ली पूर्वी घाट में पाई जाती है, सही है। नीले मीन पक्ष वाली महासिर कावेरी नदी में, ये भी सही है। इरावदी डॉल्फिन तो इरावदी की प्राकृतिक स्थानिक हुई ना, चंबल नदी की कहाँ से हो जाएगी? गलत है। म्यांमार, एक और तीन हो जाना चाहिए इसका आंसर, ठीक है, डी दो से एलिमिनेट हो जाता है। किसके राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर निर्माण का एक विशिष्ट अभिलक्षण था? बताइए, किसके राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर निर्माण का एक विशिष्ट लक्षण था? विजयनगर साम्राज्य में, ऑप्शन नंबर डी। और कुछ प्रश्न देखते हैं, चलिए। मियाँ तानसेन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है, मतलब गलत है? तानसेन ने अनेक रागों की मौलिक रचना की है। तानसेन ने अपने संरक्षकों से संबंधित गानों की रचना की। तानसेन ने हिंदू देवी देवताओं से संबंधित ध्रुपदों की रचना की। सम्राट अकबर द्वारा इन्हें दी गई उपाधि तानसेन थी। तो डी करेक्ट है, सी करेक्ट है, बी करेक्ट है, ये ए वाला गलत है, अकबर ने नहीं दी थी। एक प्रश्न है, अटल इनोवेशन मिशन किसके अधीन स्थापित किया गया है? ये अभी तक इंपॉर्टेंट है प्रश्न, नीति आयोग इसका उत्तर है, याद रखना। अटल इनोवेशन मिशन का नाम आए तो कौन सा आयोग? नीति आयोग। इनमें से किस मुगल सम्राट ने सचित्र पांडुलिपियों से ध्यान हटाकर चित्राधार और वैयक्तिक रूपचित्रों पर अधिकार अधिक जोर दिया? तो स्थापत्य कला का तो बादशाह शाहजहां कहलाता है और चित्रकारी का कहलाता है जहांगीर, याद रखना। एक प्रश्न है, जून की 21वीं तारीख को क्या होता है? उत्तर ध्रुवीय वृत्त पर क्षितिज के नीचे नहीं डूबता। उत्तर ध्रुवीय वृत्त पर क्षितिज के नीचे नहीं डूबता, सूर्य की बात हो रही है। 21 जून की तारीख को सूर्य। दक्षिण ध्रुवीय वृत्त पर क्षितिज के नीचे नहीं डूबता। मध्या में भूमध्य रेखा पर ऊर्ध्वाधर रूप से व्योमवस्त चमकता है। 21वीं तारीख की बात हो रही है जून में, यानी मकर रेखा पर ऊर्ध्वाधर रूप से व्योमवस्त चमकता है।
देखिए 21 जून की बात हो रही है तो ये नहीं होगा, ये ए वाला उत्तर सही हो जाएगा, ठीक है। सितंबर की बात हो रही होती तब डी सही होता। उत्तर ध्रुवीय वृत्त पर क्षितिज के नीचे नहीं डूबता सूर्य, यानी लंबवत चमकता, यानी कर्क रेखा की बात हो रही है, ठीक है। 88 पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा नेशनल पार्क पूर्णतः शीतोष्ण अल्पाइन कटिबंध में स्थित है? पूरी तरह से शीतोष्ण है, कौन सा है? मानस असम में, नामदफा अरुणाचल, इधर तो पड़ती है ठीक ठाक गर्मी, फूलों की घाटी हो जाएगा, valley of flower national park ये है उत्तराखंड में। और कोई प्रश्न? वैश्विक प्रति क्या है ये, ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है? प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसका उत्तर क्या है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, विश्व आर्थिक मंच। ऑल टाइम फेवरेट है प्रश्न। अगला प्रश्न है, स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तो स्टेटमेंट है, स्वदेशी आंदोलन ने देसी शिल्पकारों के कौशल तथा उद्योगों को पुनर्जीवित करने में योगदान किया। स्वदेशी आंदोलन के एक अवयव के रूप में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना हुई थी क्या? बिल्कुल इस तरह के स्टेटमेंट अगर यूपी पीसीएस में आते हैं, जो बाउंसर मारते हैं, तो उनके दोनों सही हो जाते हैं और हुए भी हैं। पिछले 3 साल का इतिहास तो यही कहता है, ठीक है। और 20 में भी इसी तरह के स्टेटमेंट थे कई जो दोनों करेक्ट थे। यह आंदोलन सामने है इनके लीडर अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, बहुत पूछते हैं। ज्योतिबा फूले, अंबेडकर और गांधी जी में बहुत कंफ्यूजन रहता है, इसका उत्तर है गांधी जी, करेक्ट है यहाँ पर। अखिल भारतीय किसान सभा के लीडर थे स्वामी सहजानंद सरस्वती, ये भी करेक्ट है। आत्मसम्मान आंदोलन के थे ई वी रामास्वामी नायकर, ये भी करेक्ट है। तो सारे के सारे सुमेलित हैं यहाँ पर। इसका उत्तर हो जाएगा option number D, 1 2 3। Next एक प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? तो चन्हूदड़ो एक हड़प्पा स्थल है, कोट दीजी हड़प्पा स्थल है, सोहगोरा हड़प्पा स्थल है, देसलपुर हड़प्पा स्थल नहीं है। इसके अलावा अगर राखी गढ़ी होता, लोथल होता, कालीबंगन होता, मोहनजोदड़ो होता, तो वो सब हड़प्पा स्थल है, ठीक है। अगला एक प्रश्न है कि संविधान, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के किसी व्यक्ति के अधिकार को संरक्षण देता है? तो बहुत सारे जो हैं, जो राइट्स हैं, कुछ 19 के ए में हैं, ठीक है, उनको भी याद रखना, और 21 में भी है। यह है अनुच्छेद 21 के अंतर्गत यह प्रश्न यूपीएससी सिविल सेवा में पूछा गया था। तो देखिए कुछ प्रश्न थे इम्पोर्टेंट।
रैंडमली कलेक्ट किए गए स्कैनर के द्वारा, ठीक है। इनकी प्रैक्टिस कर लेना, कम से कम एक बार तो कर ही लेना, ठीक है। फॉर्मेट से समझ जाइए आप, थंबनेल देखिए इसका चेंज टाइप का है। अगर इस तरह का थंबनेल होगा तो इस तरह के जो है स्कैनर प्रश्न की प्रैक्टिस हम करेंगे। और बाकी नॉर्मल फॉर्मेट तो आपको पता ही है, पीपीटी वाला। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर ये कौन सा है 95 तक पहुँच सकते हो। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद।